जय श्री राम दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है Martial Art Life YouTube channel पर। उम्मीद कर रहा हूँ आप लोग सभी स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे और साथ ही साथ अपने SSC GD Physical की बहुत ही अच्छे से तैयारी भी कर रहे होंगे पूरे जोश के साथ। लेकिन पिछले video में बहुत सारे भाइयों का कमेंट आ रहा है कि भैया मेरी तो रनिंग में टाइमिंग नहीं आ रही है, मेरे जो रनिंग में 23 से 24 minut ही आ रहे हैं, किसी किसी भाई का तो 25 minut आ रहा है, ठीक है। अब चाहे गर्ल्स हो या बॉयज़ कैंडिडेट्स हो, जो भी हो, तो अगर आप लोगों का टाइमिंग नहीं आ रहा है रनिंग में तो आप लोगों को बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी भी आपके पास 10 दिन है और किसी किसी कैंडिडेट के पास तो 30 से लेकर 45 दिन का समय है, क्योंकि आप लोगों को पता है कि आप लोगों का जो फिजिकल है वो नवंबर तक चलने वाला है, ठीक है। तो बिल्कुल भी घबराने की आप लोगों को ज़रूरत नहीं है। अगर किसी का 25 minut भी आ रहा है तो आप लोग बिल्कुल रनिंग क्वालिफाई कर सकते हैं, क्योंकि फिजिकल सेंटर में क्या होता है, आप लोग के अंदर एक जोश होता है, एक मोटिवेशन होता है और एक जुनून होता है। और अगर आपको सही तरीका पता है कि रनिंग से पहले क्या करना चाहिए और रनिंग करते समय किस समय स्पीड बढ़ानी है, किस समय स्पीड को कम करना है, ठीक है। दूसरे को देखकर रनिंग नहीं करना है कि बहुत सारे कैंडिडेट्स तो आगे निकल गए और मुझे भी आगे निकलना है, उसको पकड़ना है, तभी मैं रनिंग पास कर पाऊँगा। अगर इस तरह का आप लोग कुछ बातों का ध्यान रखते हैं तो आप लोग बिल्कुल अपने रनिंग टाइमिंग को और भी घटा सकते हैं। और अभी भी आपके पास समय है, मैं कुछ टिप्स आप लोग को बताने वाला हूँ जिसने, जिसको मैंने लिख लिया है आप लोगों के लिए, ताकि आप लोग जो है सही तरीके से रनिंग को क्वालिफाई कर सकें और बेहिचक जो है आप लोग फाइनल सिलेक्शन तक पहुँच सकें। तो चलिए video को शुरू करते हैं, कोई फालतू की बातें नहीं करूँगा। और तो जितने भी फ्रेंड्स हैं मैं उनको यही कहना चाहूँगा कि अगर आप लोगों का रनिंग में टाइमिंग कम आ रहा है तो बिल्कुल आप लोग इन टिप्स को फॉलो कीजिए और कंटिन्यू अपनी रनिंग करते रहिए और सही तरीके से रनिंग कीजिए। ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा रनिंग कर रहे हैं, बॉडी एग्जॉस्ट हो रहा है, और ऐसा भी नहीं कि मतलब, आम, सही तरीके से रनिंग नहीं कर रहे हैं, वार्म अप वगैरह नहीं कर रहे हैं। तो चलिए मैं आप लोग को ये 5 से 6 टिप्स बताता हूँ जिसको आप लोग फॉलो करेंगे तो बिल्कुल आपका रनिंग में बहुत ही टाइम कम होगा और मोटिवेशन भी आपको मिलेगा, साथ ही साथ आपका जो पेन है बॉडी में वो भी कम होगा। तो सबसे पहला टिप है कि आपको सुबह शाम रनिंग नहीं करनी है। बहुत सारे भाई मुझे कमेंट कर रहे हैं कि भाई मैंने पूछा पहले कि आप रनिंग कैसे कर रहे हैं, तो वो बोल रहे हैं कि मैं सुबह शाम रनिंग कर रहा हूँ, सुबह में स्प्रिंट मार रहा हूँ, शाम में जो है लॉन्ग रनिंग कर रहा हूँ। तो ऐसा आप लोगों को बिल्कुल नहीं करना है। सुबह शाम आप रनिंग करेंगे तो आपके बॉडी में ज़्यादा से ज़्यादा जो है आपका बॉडी में फटीग होगा, यानी रिकवरी को बॉडी का टाइम नहीं मिल पाएगा, बॉडी को रिकवरी, रिकवरी का टाइम नहीं मिल पाएगा और इससे आपका रनिंग इंप्रूव नहीं होगा, ठीक है। सुबह शाम रनिंग वही लोग कर सकते हैं जो लोग जो है स्पोर्ट्स पर्सन है, पहले से बहुत ज़्यादा वो लोग जो है, पहले से उनकी जो है फिजिकल स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा है, तो वो लोग सुबह शाम रनिंग कर सकते हैं। लेकिन आप लोग सुबह शाम रनिंग बिल्कुल ना कीजिए। दूसरा पॉइंट है कि रनिंग करते समय आपको जो है कम से कम हफ्ते में 2 दिन स्प्रिंट लगाना है। अभी भी आपके पास समय है कि आप हफ्ते में 2 दिन स्प्रिंट रनिंग जरूर करें। मेरा मतलब कि 100 मीटर का आप स्प्रिंट लगा सकते हैं, 2 से 3 100 मीटर का स्प्रिंट लगा सकते हैं जितना आपकी क्षमता है। और आप 400 मीटर का भी स्प्रिंट लगाएं, जिससे आप लोगों का जो रनिंग में, अ, स्टेप जो है वो लॉन्ग होगा और जिसकी मदद से आप लोग जो है 5 किलोमीटर जब रनिंग करेंगे तो आपका स्पीड बना रहेगा, ठीक है। तो स्प्रिंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप लोग ये नहीं कि हर दिन रनिंग कर रहे हैं, लॉन्ग रनिंग कर रहे हैं, किसी दिन कम कर रहे हैं, किसी दिन ज़्यादा कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। आप लोग को स्प्रिंट रनिंग भी करनी होगी। तीसरा जो पॉइंट है, रनिंग से पहले आप लोग 20 मिनट तक कम से कम वार्म अप जरूर करें।
रनिंग से पहले आप लोग को 20 मिनट तक वार्म अप करना है, क्योंकि विदाउट वार्म अप आपका बॉडी आपके 100 परसेंट एफिशिएंसी के साथ काम नहीं कर सकता। क्योंकि जब आप वार्म अप करेंगे तो आपका ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से होता है और हर कोशिकाओं तक आपका जो है ब्लड पहुंचता है और बॉडी फ्लेक्सिबल हो जाती है। तो फ्लेक्सिबल जितना रहेगा उसमें आपको रनिंग में बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है। तो आप लोग वार्म अप जरूर करें और रनिंग करने के बाद जो है आपका लेग स्ट्रेंथिंग एक्सरसाइज भी करें और बॉडी को रिलैक्स भी करें। बॉडी को रिलैक्स करने के लिए आप छोटी मोटी एक्सरसाइज कर सकते हैं, स्ट्रेचिंग वगैरह कर सकते हैं और ब्रीथिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं, योगा वगैरह कर सकते हैं, जिससे आपका बॉडी रिलैक्स हो। और स्ट्रेंथिंग एक्सरसाइज तो आपको करनी ही है रनिंग के बाद, ताकि आपके पैर में ताकत हो, जिससे आप जब पाँच किलोमीटर तक रनिंग करेंगे, लगातार बीस बाईस मिनट चौबीस मिनट तक रनिंग करेंगे तो आपका जो है पैर अच्छे से वर्क कर सकें। नेक्स्ट जो पॉइंट है, मैदे वाला और ऑयली फूड आप लोगों को नहीं खाना है, ठीक है। मैं जान रहा हूँ कि आप लोग पहले से डाइट जो है अच्छे से मेंटेन कर रहे होंगे, जो भी दूध वगैरह है, दही वगैरह, ये सब आप लोग खा सकते हैं, रोटी वगैरह खा सकते हैं, अच्छे से चावल भी खा सकते हैं, लेकिन ऑयली फूड और मैदे वाला सामान आपको बिल्कुल नहीं खाना है। जिससे अगर आप लोग ऐसा करते हैं कि मैदे वाला सामान खा रहे हैं, ऑयली फूड खा रहे हैं, तो आप लोग का जो है कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ जाएगा और आपके ब्लड वेसल्स को जाम करेगा, ब्लॉक करेगा, जिससे आपका ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से नहीं होगा और हाफना जो है आप लोगों का और बढ़ जाएगा, ठीक है, सांस फूलना बढ़ जाएगा, क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से नहीं होता है तो सांस फूलने की प्रॉब्लम आती है। नेक्स्ट है कि हफ्ते में कम से कम आपको कम से कम एक दिन रेस्ट करना है, दो दिन भी अगर रेस्ट कर रहे हैं तो कोई बुराई नहीं है। रेस्ट करने से क्या होगा कि आपने पिछले, पिछले दिन जो मेहनत की है उस मेहनत का आपको फल मिलेगा, आपका बॉडी रिकवर करेगा और स्ट्रेंथ आपका और बढ़ जाएगा, ठीक है, टाइमिंग और कम लगेगा आपको रनिंग करने में। तो आप लोग हफ्ते में कम से कम एक से दो दिन तो रेस्ट जरूर करना है। दो दिन आप रेस्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दो से ज़्यादा दिन रेस्ट करने का जरूरत नहीं है, दो दिन आप रेस्ट कर सकते हैं, या अगर आपको दो दिन भी रेस्ट करने का मन नहीं कर रहा है तो एक दिन रेस्ट जरूर करें, जिससे आपका बॉडी को रिकवर होने का समय मिले। नेक्स्ट पॉइंट है कि सेंटर पर रनिंग से पहले आपको क्या करना है, आपको समय बिल्कुल मिलता है, वहाँ पे डांट वगैरह भी पड़ती है क्योंकि बच्चे जो है हुड़दंग मचाते हैं, हल्ला करते हैं, लेकिन आप लोगों को इन, इन सब चीज़ों में शामिल नहीं होना है। आप लोगों को क्या करना है कि सेंटर में रनिंग से पहले जब आप समझ जाएंगे कि हाँ अब जो है आधे घंटे एक घंटे में मेरा रनिंग होने वाला है, आप लोगों को चेस्ट नंबर वगैरह दिया जाएगा, तो उस समय आप लोगों को वार्म अप कर लेना है अच्छे से। फुल बॉडी आप लोगों को अच्छे से एक्सरसाइज करना है, वार्म अप करना है, ताकि रनिंग में आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो। अगर आप लोग वार्म अप नहीं करेंगे तो आप लोग का बॉडी जो है जल्दी जाम हो जाएगा, पैर जाम हो जाएगा, और फिर आप बाद में बहाना करेंगे कि मेरा पाँच सेकंड से छूट गया, मेरा दस सेकंड से छूट गया, तो ये बहाना कोई सुनने वाला आपका है नहीं। तो आपको अच्छे से वार्म अप कर लेना है ताकि आपका पूरा बॉडी फ्लेक्सिबल हो जाए, गर्म हो जाए, ताकि जब आप रनिंग करेंगे तो आपका सांस भी नहीं फूलेगा और बॉडी आपका अच्छे से वर्क करेगा, चाहे आपका शोल्डर हो, हाथ हो या पैर हो, ठीक है। अगर विदाउट मतलब वार्म अप का रनिंग करेंगे तो आपका थाई जाम हो जाएगा, फिर आपको रनिंग में बहुत प्रॉब्लम होगी और 90% आपका चांस खत्म हो जाएगा सिलेक्शन का। ये मैं आप लोग अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है कि सेंटर पर आपका टाइमिंग जरूर कम होगा। अगर किसी का 24 मिनट आ रहा है, किसी का 25 मिनट आ रहा है, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, फिर भी आप रनिंग क्वालिफाई कर सकते हैं, क्योंकि उस समय एक अलग जोश रहता है। और सेंटर पर आपको अच्छे से खाना पीना भी करना है। आप ये मत समझना कि खाएंगे तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, पेट भारी हो जाएगा, ऐसा नहीं सोचना है आप लोगों को।
आपको अगर बहुत ज़्यादा समय मिल रहा है सेंटर पर तो आपको कम से कम चार चार घंटे पहले तो आप खा ही सकते हैं, तीन घंटे पहले तक तो आप कुछ ना कुछ खा ही सकते हैं और इलेक्ट्रल पाउडर वगैरह आप ले जाएंगे। और सेंटर में बेहिचक आप रहिए, आप लोगों का टाइमिंग जो है बिल्कुल घटने वाला है। जिसका पच्चीस मिनट आ रहा है वो लोग तेईस मिनट में भी रनिंग कर सकते हैं, साढ़े तेईस मिनट में भी कर सकते हैं, चौबीस मिनट में भी कर सकते हैं। और जिनका बाईस वगैरह आ रहा है, बाईस मिनट तेईस मिनट, उन लोगों का टाइमिंग तो और घट जाएगा, क्योंकि आपके अंदर एक जोश होना चाहिए कि हाँ आप पैरामिलिट्री में सिलेक्टेड होने वाले हैं, पैरामिलिट्री में जाने वाले हैं, तो उस तरह का आपका जोश होना चाहिए। तो इन टॉपिक्स को, इन जो पॉइंट्स हैं, इनको अगर आप फॉलो करते हैं तो आप लोग बेहिचक रनिंग में क्वालिफाई करेंगे, मुझे डाउट नहीं है कोई भी, और आप लोग के मन में भी कोई डाउट नहीं रहना चाहिए, क्योंकि ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है एज ए sports person, मेरा भी, मेरा जो पाँच से छः सालों का एक्सपीरियंस है और मैंने जो पिछले साल रनिंग क्वालिफाई किया, किस तरह से फिजिकल क्वालिफाई किया, चाहे चेस्ट में हो, हाइट में हो, रनिंग में हो, तो इन सारे टिप्स को आप लोग जरूर फॉलो करें और सही तरीके से रनिंग की प्रैक्टिस करते रहें। और ठीक है, पूरे मोटिवेशन के साथ आप लोग जाएँ और बिल्कुल आप लोग का जो है रनिंग क्वालिफाई होगा, उसके बाद आप लोगों को मेडिकल में भी चांस मिलेगा और फाइनल सिलेक्शन तक आप लोग पहुँच पाएंगे। तो उम्मीद कर रहा हूँ दोस्तों मेरी इन्फॉर्मेशन आप लोग को पसंद आई होगी। आप लोगों ने वीडियो को पूरा नहीं देखा है तो पूरा वीडियो शुरू से जरूर देखें, ताकि आप लोगों का पूरा डाउट जो है क्लियर हो जाए। और कोई भी इन्फॉर्मेशन आप लोग चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।